हेलो फ्रेंड्स क्या आपने रिसेंटली हैड रांस्प्लांट करवाया है तो आज हम बात करने वाले हैं कि आपको कौन से प्रिकोशन्स लेने हैं हैड रांस्प्लांट करने के बाद साथ दिन के लिए ताकि आपका आने वाला जो हैड रांस्प्लांट का रिजर्ट है हो पेशन्ट तो यह है मिश्टर अच्छा आप लोगों ने लास्ट वीडियो में भी इनका नाम नहीं बताया है जल्दी से जल्दी इनका नाम कमेंट करिए डे बाइडे इनकी एज बढ़ रही है लेकिन इनको नाम नहीं मिल रहा है तो आज हम बात करने वाले हैर ट्रांस्प् सर्जरी होने के बाद आपको कौन सा रूटीन फोलो करना है कौन से आठ प्रिकोशन है जो आपको फोलो करने है और क्या चीजें नहीं करनी है तो अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मैं हूं डॉक्टर विवेक गलानी चीफ हैर ट्रांस्प्लांट सरज आपको बताऊंगा जो आपको सबसे अच्छा है ड्रांस्प्लांट का रिजल्ट लाने में बहुत ही ज्यादा हैल्प करेंगी और वह चीजें भी बताऊंगा जो आपको अवोईड करनी है तो आठ प्रिकोशन्स जो आपको सर्जरी के बाद लेने हैं पहले साथ दिन के ल करने में नंगा जो जब घृट तो नहीं ज़रूरी है और चोतरी चीजे आपको यह देखनी है कि आपके जो ग्राप्स लगाये हुए है रिसीप्यांट एरिया में उनकी पोजीशन हिल नहीं गई है ग्राप बाहर तो नहीं आ रहे है एक चीजिए आपने ज़रूर यह एक कहीं से बहुत ज्यादा ब्लीडिंग तो नहीं हो रहा है आगे रिसीपेंट एरिया से या पीछे से एरिया से चार चीज़े आपको डेली मॉनिंग में चेक करनी है पहले साथ दिन तक और वो है पेइन ब्लीडिंग स्वेलिंग एन ग्राफ पोजिशन तो आएए जानते क्या है वो आठ प्रिकोशन्स जो आपको पहले साथ दिन तक डेली फोलो करने है तो पहला है सलाइन स्प्रे तो आपको सरजरी होने के बाद डेली साथ दिन तक एवरी हाफ अवर लिए हर आधे घंटे पे आपको ये प्रिसिप्यंट एरिया में यानि कि यहां पर ऐसे तो जो स्प्रे है वो आपको डूरिंग डे टाइम करना है नाइट के टाइम पर आपको आराम करना है अच्छी स्लीप लेनी है क्योंकि अच्छी स्लीप लेने से आपको अच्छी रिकवरी मिलेगी और उससे आप जल्द हील हो जाओगे तो काफी पेशंट्स जो मेरे हो रात को आलाराम लगा के हर आध्य-ाध्य कंटे पर स्प्रेय करते थे आपको बिल्कुल भी नहीं करना है सिर्फ दिन में आपको स्प्रेय करना है रात को सोना है तो दूसरा प्रिकोशन है स्वेलिंग के लिए जहां पर आपको एवरी 30 मिनिट्स टू अवरली दोनों अपने जो थम है उसको फोरेड पे अच्छे से लगा कर प्रेश करते हुए मसाज करना है और कान के पीछे जाने देना है रिपिडेली आप 5-10 बार ऐसे कर सकते हो तो मसाज करने से जो स्वेलिंग आने का रिस्क है उकम हो जाता है इसके सिवा आपको अपनी हैड पोजिशन मोबाइल यूज करते टाइम खाना खाते टाइम या फिर कंप्यूटर यूज करते टाइम आपको हो सके उतना सिधा रखना है पीछे या फिर कंप्यूटर मोबाइल का काम आप लेटे लेटे भी कर सकते हो और यदि आप स्वेलिंग और मसाज के बारे में ज्यादा इंफर्मेशन जानना जाते हो तो हमने इसके उपर एक पूरी डीटेल में वीडियो बनाई हुई है जिसकी लिंक उपर कार्ड में दी हुई है और डिस्क्रिप्शन में भी डाली हुए आप डेफिनेटली उसमें मैंने मसाज की भी टेक्निक बताई हुए आप देख सकते हो तीसरा प्रिकॉर्शन है ड्रेसिंग जो यूजवली हम करते है 24 तू 48 अवर्स के बाद तो ज्यादा तर हम हमारे पेशेंट्स को ड्रेसिंग के लिए क्लिनिक पर ही बुलाते है ताकि आपका जो डॉनर अरिया है वह हो खे से चेक हो जाए और रिसीपियंट ए ряд है वह हो भी ऐचह से चेक हो जाए तो 24-48 अवर्स के बाद अगर आप ट्रावेलिंग करने वाले हो तो हम यूज्वली ड्रेसिंग लगा लेते हैं क्योंकि पेशन्ट जब ट्रावेलिंग कर रहे होते या तो वो कार से जाएंगे या बस से जाएंगे ट्रेन या फ्लाइट आप कभी भी जाओगे तो सीट में आप चांसीज रहते हैं कि आपके सरका जो डॉनर इरिया है वो पिछे सीट पे लगे तो प्रिकोशन के लिए हम लगा के रखते है द्यूरिंग ट्रावेलिंग जब आप घर पहुंच आते हो तब आपको हटा देनी है चोथा जो प्रिकोशन है वो है आपके डॉनर इरिया के लिए अगर आपकी ड्रेसिंग पिछे से आज ही हटी है तो आपको यह स्टरायल शीट्स यूज करना बहुत ह ज़रूरी है यह स्टरायल शीट्स रहती है इसको आप सोने से पहले पीलो के उपर लगा सकते हो ताकि आपका जो रिसेंटली ओपन हुआ है डॉनर इरिया उसके उपर आप रखके सो सको तो इससे वहां पर इन्फेक्शन लगने के जो चांसी से हो एकदम मिनिमाईज हो ज आपको ओइंटमेंट थोड़ा पहले लगा लेना है एक दो घंटे पहले लगा लेना है सिधा लगा के आपको सो नहीं जाना है पांचवा प्रिकोशन है वह है आपके सर्जीकल केप तो हो सके तो सरज़री के बाद 2-3 दिन तक आपको बाहर जाना आओएड करना है बट एन लगाते टाइम और निकाले के तथयान रखना कीई की इसमेड़ से उसे सबना देंड़ और निकालते टाइम आपको दोनों साइड ते पिछ से भी पकड़ना और आगे बोग करना और ये चाये कीम्ट और श्लोली कि आप इसके कॉ सब्सक्राइब कर सकते हो बहुत ही ज्छादे है। आफ के अंदर इंटी बातिक्स धी आपका स्वेलिंग कुछ देगी। तो आपको acidity वगेरा gastric reflux ना हो तो उसके लिए antacid भी दी जाती है और ointment भी होता है जो आपको donor area में dressing के बाद लगाना होता है So it is very important that you take your medication for next 7 days regularly जो सात्वा precaution है वो है stay hydrated and take simple light foods तो surgery के बाद आपको अच्छे से पानी पीना जरूरी है और hydrate रहना बहुत अच्छे से जरूरी है क्योंकि वो healing में भी help करेगा और जल्दी recovery भी लाएगा Plus जो आप food ले रहे हो वो भी एकदम light food लेना है बहुत heavy heavy food नहीं लेना है और उसके साथ साथ आपको जो fermented food होते है उसको avoid करना है जैसे टोकला है, दोसा है, खमन है, इदली है और वो सारी चीजे जो fermentation से बनती है दई, आचार ये सारी चीजे आप 7 दिन तक avoid करोगे तो आठवा जो precaution है वो है आपके sleeping position के लिए तो जब आप सो रहे हो तब आपको supine position में सोना है आपका जो neck होता है उसके नीचे आपको round pillow लगाना है या फिर आप traveling के दोरान जो V-shape आप जो pillow यूज़ करते हो वो भी कर सकते हो बट आपका जो neck है उसके नीचे वो रखना है ताक कि आपके head की position अच्छे से पीछे की side थोड़ा सार हिकलाइन रहे तो उससे क्या होता है कि आपके जो front में लगाए हुए graft है और उसके साथ साथ जो आपके crown के graft है वो safe हो जाते दूसरी चीज सोते time आपको दोनों side पे एक एक pillow लगाना है ताकि आप रात को अगर सोते time rotate कर रहे हो तो आपके सीर के side के बाल है जो hair है उसको damage ना हो तो यह बहुत ही important है तो यह सारी बाते थी precautions जो आपको करना है अब हम बात करते हैं कि आपको क्या नहीं करना है तो देखो क्या होता है कि head transplant के बाद आपका जो transplanted area है अपका scalp हो पुरा numb होता है तो आपको समझ में नहीं आएगा अगर वहाँ पर कुछ टच हो जाएगा तो अगर आप रात को सोते time ऐसे हाथ रख रखके सोने की आदत है आपको या फिर आप गाड़ी में बैठने जा रहे हो तो यह सब time के दोरान आपको अच्छे नहीं करना है क्योंकि एसे repetitive touch से आपको वहाँ पर infection लगने के chances बढ़ जाते है तीसरी चीज़ अगर आप बात ले रहे हो तो आपको अच्छे से बात लेनी है face clean कर लेना है body clean कर लेना है लेकिन आपको पहले साथ दिन में अपना जो head है उसको भी wash नहीं करना है आपको आप के doctor जब बताएंगे उसके बाद ही आप head wash अपना कर सकते हो चोथी चीज अगर आप ऐसी industry में काम कर रहे हो कि जहां पर आपको hard helmet पहनना जरूरी है या फिर during bike तो आपको minimum दो हपते तक wait करना है ऐसे helmet पहनने से पहले ताकि आपके जो graft हो अच्छे से सुरक्षित हो जाए और उसके बाद आप काम पर helmet होगेरा पहन सकते हो तो इसके सिवा आपको tight caps जो रहते है वो बिल्कुल भी नहीं पहनने है पहले 7 दिन तक आप अगर smoking और alcohol कंजूम करते हो तो आपको पहले 7 दिन तक वो definitely avoid करना है और अगर आप gym करते हो swimming करते हो तो इसके लिए आपको कम स कम एक मेने तक wait करना जरूरी है तो यह थे आपके वो daily morning routines आपके art precautions और आपको क्या avoid करना है इसके बारे में information लेकिन आज आपके साथ दिन अगर हो गए है तो कल से आपको hair wash शुरू करना होता है तो अगर आप घर पे hair wash करने वाले हो तो कैसे आपको hair wash करना है इसकी एक information का video हमने पूरा अच्छे से detail में बनाया हुआ है जिसकी link उपर card में भी है और नीचे description में भी रखी हुई है और अगर आपका एक week से ज्यादा हो गया है आपका hair wash complete हो गया है तो दो हफते के बाद hair transparent surgery के दो हफते के बाद आपका shading phase शुरू होने वाला है अगर आप shading phase के बार detail information में video बनाई हुई है और ये video की link हमने उपर card और description में रखी हुई है definitely check out that video तो यदि आपको जैसे मैंने daily morning routine बता है उसमें आपको कुछ सही नहीं लग रहा है कि जो मैंने बता है उससे कुछ अलग हो रहा है या फिर आपको precaution के regarding कोई भी doubt हो अगर आपको किसी भी तरह क की help की जरूरत है definitely आप comment box में आप डाल सकते हो या फिर description में हमारा जो number दिया हुआ है वहाँ पर आप हमारी team के साथ contact कर सकते हो definitely आपको help करेगी guide करेगी thank you so much for watching our videos keep watching कि का अपको अपको हुआ है वहाँ वहाँ है इसाज़ को भी।